जानेंगे दोस्तों भारतीय Mausam vibhag के अनुसार 5 सितंबर और 6 सितंबर को अपने राजस्थान का मौसम वाला है। कौन कौन से ज़िले में भारी बारिश, मध्यम और हल्की बारिश की संभावना है। जैसा कि आपको पूर्व में दोस्तों सूचित किया था कि 3 सितंबर और 4 सितंबर को राजस्थान में भारी बारिश की संभावना है, तो अधिकांश जिलों में दोस्तों भारी बारिश देखने को मिली, जिसमें कुछ लोगों के द्वारा कमेंट कर कर भी बताया था। जैसे कि दोस्तों आपको बता देता हूँ, सीकर, झुंझुनू, चूरू, इसके अलावा दोस्तों चूरू की सुजानगढ़ तहसील है जिसमें भारी बारिश देखने को मिली और सीकर और झुंझुनू में भी भारी बारिश देखने को मिली। इसके अलावा दोस्तों जोधपुर, बाड़मेर, पाली ऐसे ज़िले हैं जहां पर बहुत ही ज़ोरदार बारिश हुई और इसके अलावा उदयपुर, जालौर और बाड़मेर के कुछ भी ऐसे क्षेत्र भी हैं दोस्तों जहां पर मध्यम से लेकर हल्की और किसी किसी क्षेत्र पर भारी बारिश देखने को मिली। आप सभी जानते हैं इस चैनल से आपको भारतीय Mausam vibhag के अनुसार एकदम सटीक जानकारी दी जाती है और यदि दोस्तों अपडेटेड न्यूज़ जो आता है उससे भी हम आपको तुरंत सूचित करते हैं। दरअसल दोस्तों आगामी दिनों की यदि हम बात करें तो 6 सितंबर के बाद राजस्थान के अधिकांश जिलों में दोस्तों मौसम साफ रहने की संभावना है, यानी कि आगामी दिनों में बारिश राजस्थान में बहुत ही कम होने वाली है। लेकिन दोस्तों 5 सितंबर को भी बारिश की संभावना बनी रहेगी, लेकिन पश्चिमी राजस्थान की स्थिति थोड़ी नाजुक दिखाई दे रही है क्योंकि भारतीय Mausam vibhag ने वहां से गहरे काले बादलों वाला साइन हटा दिया है। इसका मतलब दोस्तों यही है कि पश्चिमी राजस्थान में हल्की बूंदाबांदी की संभावना बनी रहेगी, गहरे काले बादल छाए रहेंगे। लेकिन दोस्तों भारी बारिश की संभावना राजस्थान के पूर्वी ज़िलों में बनी रहेगी, वहाँ पर गहरे काले बादल अभी भी छाए हुए हैं और दोस्तों पूर्वी ज़िलों में भारी बारिश देखने को भी मिल सकती है। आपको पूरी जिले वाइज डिटेल के साथ एक एक स्थिति के बारे में विस्तार से समझाया जाता है। इस चैनल के माध्यम से आपको मौसम की एकदम सटीक जानकारी ही मिलेगी। आप लोग निश्चिंत रहें यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब किया है। 6 सितंबर के बाद राजस्थान को भारतीय Mausam vibhag ने दोस्तों ग्रीन क्षेत्र में रखा है, जिससे स्पष्ट होता है कि आगामी दिनों में राजस्थान के अधिकांश जिलों में मौसम साफ रहेगा, बारिश की बिल्कुल भी उम्मीद नहीं की जा सकती। वैसे दोस्तों अगर हम बात करें पूर्वी राजस्थान के अधिकांश जिलों में मौसम की जो स्थिति बनी हुई है वो केवल और केवल 5 सितंबर तक ही बनी हुई है। तो आइए और भी जानते हैं डिटेल। तो दोस्तों इंडिया मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट यानी कि भारतीय Mausam vibhag के अनुसार जानेंगे 5 सितंबर और 6 सितंबर का अपने राजस्थान का मौसम कैसा रहने वाला है। सबसे पहले हम 5 सितंबर के बारे में जानेंगे। दोस्तों 5 सितंबर की यदि हम बात करें तो विस्तार से जिले वाइज डिटेल के साथ समझेंगे। मैं आपको बता देता हूं इस समय दोस्तों केवल और केवल अपने राजस्थान में जो आप देख ही रहे हैं येलो अलर्ट है, यानी कि केवल राजस्थान में ही भारी बारिश की संभावना है, जबकि उसका आसपास क्षेत्र है दोस्तों ग्रीन में है।
इसमें यदि हम बात करें पश्चिमी राजस्थान, जैसे कि आपको बताया था, यानी कि यहाँ से गहरे काले बादल समाप्त होने वाले हैं, यानी कि दोस्तों केवल और केवल पश्चिमी राजस्थान में हल्की बुला हल्की बूंदाबांदी की संभावना बनी रहेगी। लेकिन यदि हम बात करें अपने पूर्वी राजस्थान की, तो पूर्वी राजस्थान में गहरे काले बादल छाए हैं और गर्जना के साथ भी दोस्तों तेज़ बारिश करने की संभावना पूरी पूरी बनी रहेगी। लेकिन इसके साथ दोस्तों अपने एक स्थिति अपने राजस्थान की उसे और जैसा कि आपको बताया था कि जो स्थिति में दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिली चार सितंबर को इन ज़िलों में भी भारी बारिश देखने को मिली। लेकिन अब जो स्थिति है दोस्तों कुछ इस प्रकार की बनी हुई है इन ज़िलों के साथ। दोस्तों ये जो आपको क्षेत्र दिखाई दे रहा है, इस क्षेत्र में ही राजस्थान के भारी बारिश की संभावना बनी रहेगी। तो इस क्षेत्र में कौन-कौन से ज़िले आते हैं साथ में जानेंगे। हल्की और मध्यम बारिश की संभावना कौन-कौन से ज़िले में बनी रहेगी, आइए सबसे पहले ज़िले वाइज डिटेल के साथ समझ लेते हैं। तो दोस्तों पाँच सितंबर की आपने देखा अपना पूरा राजस्थान जो था वो और, और यानी कि येलो अलर्ट में था। और येलो अलर्ट में ये जो अपने ज़िले आपको दिखाई दे रहे हैं दोस्तों, इन ज़िलों में केवल हल्की बूंदाबांदी की संभावना रहेगी, भारी बारिश की संभावना नहीं है। वो भी दोस्तों अधिकांश क्षेत्रों में संभावना बहुत ही कम है, केवल कम ही क्षेत्रों में आपको हल्का बूंदाबांदी देखने को मिलेगी, जिसमें जैसलमेर है, बाड़मेर का कुछ हिस्सा इसमें सम्मिलित है दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों जालोर है, जोधपुर है, बीकानेर है, चूरू है, श्रीगंगानगर है और हनुमानगढ़ है। ये ऐसे ज़िले हैं दोस्तों जहाँ पर अब हल्की बूंदाबांदी की संभावना बनी रहेगी। इसके अलावा दोस्तों सबसे जहां तेज़ बारिश की संभावना बनी रहेगी, जो केवल और केवल ये यो क्षेत्र है दोस्तों आपको जो दिखाई दे रहा है, इस क्षेत्र में जो भी ज़िले आ रहे हैं दोस्तों, इन ज़िलों में भारी बारिश की संभावना देखने को आपको मिलेगी। ये वो ज़िले हैं। इन ज़िलों में दोस्तों अपन कह सकते हैं मुख्य से जो झुंझुनू का कुछ हिस्सा इसमें सम्मिलित है, सीकर है, नागौर है, जोधपुर का कुछ हिस्सा इसी में आ रहा है दोस्तों। इसके अलावा पाली है, राजसमंद है, भीलवाड़ा है, बूंदी है, टोंक है, सवाई माधोपुर है, अजमेर है, जयपुर है, दौसा है, अलवर है, भरतपुर है। इसके अलावा दोस्तों करौली और धौलपुर ये ऐसे ज़िले हैं दोस्तों जहां पर अधिकांश क्षेत्रों में भारी बारिश देखने को मिलेगी। ये स्थिति केवल और केवल दोस्तों चार यानी कि पाँच सितंबर को बनी हुई है। पाँच सितंबर के बाद दोस्तों स्थिति में बहुत ही ज़्यादा परिवर्तन आएगा, उसके बारे में हम आपको विस्तार से समझाएंगे। और क्योंकि पूरा राजस्थान है अपना जो ऑरेंज येलो अलर्ट में है, तो इसमें दोस्तों अपने जो ये ज़िले बाकी जो शेष ज़िले रह गए इन ज़िलों में भी केवल और केवल गहरे काले बादल छाए रहेंगे। किसी क्षेत्र पर हल्की और मध्यम बारिश बन सकती है, जिसमें डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, उदयपुर, इसके अलावा चित्तौड़गढ़ और बारा, कोटा, झालावाड़ ऐसे ज़िले हैं दोस्तों जहां पर बारिश की संभावना बन सकती है, क्योंकि ये भी अपने येलो अलर्ट में है। और इसी के साथ दोस्तों इन ज़िलों में गहरे काले बादल छाए रहने की संभावना है। यदि दोपहर बाद दोस्तों कोई भी अपडेटेड न्यूज़ आता है तो उससे हम आपको ज़रूर अवगत कराएंगे। अब जान लेते हैं अपने 6 सितंबर को अपने राजस्थान की स्थिति क्या बनी हुई है। तो दोस्तों अब जान लेते हैं अपने 6 सितंबर की जो स्थिति है। अपने इंडिया मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट भारतीय Mausam vibhag ने इसको लेकर स्पष्ट कर दिया है कि अब 6 सितंबर के बाद अपने राजस्थान में मौसम साफ रहने की संभावना है। हालांकि दोस्तों काले बादल छाए रहेंगे, छाने का मतलब ये भी नहीं है दोस्तों कि बिल्कुल छाए रहेंगे, केवल सूर्य के साथ आंख मिचोली कर सकते हैं, यानी कि घटाएँ आती रहेंगी जाती रहेंगी, लेकिन बरसात की संभावना बिल्कुल भी नहीं है। तो ये स्थिति आप देख रहे हैं, यानी कि अपने राजस्थान के अधिकांश ज़िलों में दोस्तों मौसम साफ रहेगा, किसी क्षेत्र में ही बारिश बन सकती है यदि बादल एकत्रित हो जाते हैं तो, अन्यथा किसी भी ज़िले में 6 सितंबर के बाद राजस्थान में बारिश देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन फिर अब राजस्थान में यदि हम बात करें तो फिर से कब स्थिति दोस्तों भारी बारिश की बनी हुई है, चाहे आप लोग दोस्तों 6 सितंबर, 7 सितंबर और 8 सितंबर तक की कोई स्थिति राजस्थान में नहीं देखने को मिल रही है भारतीय Mausam vibhag के अनुसार। वैसे मैं आपको प्रतिदिन अपडेटेड न्यूज़ से अवगत कराता रहूँगा। दरअसल दोस्तों इस समय जो मानसून की स्थिति आप देख रहे हैं, मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि राजस्थान में फिर से कब झमाझम बारिश की दोबारा संभावना बन सकती है। दरअसल दोस्तों मानसून की जो स्थिति है आप देख रहे हैं यहाँ तक आ चुकी है। ये स्थिति धीरे धीरे अपने राजस्थान की तरफ पहुँच रही है। तो हम आपको बताएंगे इसके पहुँचने में दोस्तों काफ़ी टाइम लग जाएगा। तब तक आप इस चैनल के साथ बने रहिए, हर स्थिति से आपको अवगत कराएंगे। ये जो यहाँ पर ये आपको दिखाई दे रहा है ऑरेंज अलर्ट दोस्तों, यहाँ पर गहरी बारिश हो रही है और ये धीरे धीरे पहले पूर्वी पूर्वी भारत की तरफ, इसके बाद दोस्तों यहाँ पर स्थिति ये इस प्रकार बनती है। तो ये दोस्तों अपने राजस्थान की स्थिति बनी रहेगी और इसके पहुँचने में काफ़ी समय लग सकता है। तो अपडेटेड न्यूज़ के हिसाब से यदि हम बात करेंगे तो अभी दोस्तों राजस्थान में जो ये आने वाले समय में भारी बारिश की संभावना फिर से बन सकती है। लेकिन अभी दोस्तों हाल फिलहाल लगभग करीब पाँच दिनों तक राजस्थान में मौसम साफ रहने की संभावना बनी हुई है। और जैसे यदि Mausam vibhag परिवर्तन करता है, अपडेटेड न्यूज़ को देता है, तो उससे हम आपको तुरंत सूचित जरूर करेंगे। इस समय दोस्तों यही है भारतीय Mausam vibhag के अनुसार अपने राजस्थान के मौसम की जानकारी।